हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ke bazar पर। लास्ट तीन चार दिनों से एग्रेसिवली हम BHEL पर बात कर रहे हैं और आज आपने देखा गिरावट करी, लेकिन एक अच्छी शॉर्ट कवरिंग अपने को BHEL के शेयर में देखने को मिली है। 192 रुपीस का शेयर आज 201 तक जाता हुआ देखने को मिला है। प्रोविजनल क्लोजिंग भी 199.65 पर आई है। तो अभी BHEL एज अ स्टॉक काफ़ी अच्छे जोन्स पे ट्रेड कर रहा है और इसका डेफिनेटली फ़ायदा जो है आने वाले दिनों में BHEL के अंदर देखने को मिल सकता है। प्लस दोस्तों खबरें हैं, जी हाँ, बजट भी आने वाला है, तो उसमें भी डेफिनेटली सरकारी कंपनीज आपको इम्पैक्ट में आती हुई देखने को मिलेगी। तो BHEL हर तरफ से अगर आप देखेंगे तो बेनिफिशियरी रहता हुआ देखने को मिलेगा अगले एक या दो महीने के अंदर अंदर। एंड यहाँ पर एक और खबर आई है जो कि BHEL की तरफ से आती हुई देखने को मिली है एक दूसरी कंपनी के लिए, एक आईटी कंपनी के लिए, जहाँ पर BHEL ने एक आईटी कंपनी को 137 करोड़ का दोस्तों ऑर्डर दिया है। डेफिनेटली ये एक अच्छा अपडेट BHEL की तरफ से आता हुआ देखने को मिला है। एंड यहाँ पर अगर अपन आज स्टॉक के बात करेंगे तो स्टार्टिंग से ही स्टॉक नीचे ट्रेड कर रहा था, गिरावट में ट्रेड कर रहा था। लगभग दोस्तों दो बजे के आसपास स्टॉक में तेजी आती है और लगभग दो सौ रुपये का हाई लगाता हुआ देखने को मिलता है। और आई थिंक सो जो आज स्पाइक देखने को मिला है अपने को, ये वॉल्यूम के साथ देखने को मिला है। और जब भी कोई काउंटर वॉल्यूम के साथ अप ट्रेंड दिखाता है तो वो एक अच्छा स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड रहता हुआ देखने को मिलता है बड़े चार्ट्स पर। एंड यहाँ पर आज मार्केट की बात करेंगे तो अच्छी क्लोजिंग आई है मार्केट की तरफ से आज। एट द एंड मार्केट ने एक अच्छी तेजी दिखाई है, 73.85 पॉइंट्स ऊपर निफ्टी और एक सौ सैंतीस अंक ऊपर यहाँ पर मिड कैप निफ्टी रहता हुआ देखने को मिला है। तो बाजार से अच्छा तेजी का उम्मीद निकलती हुई देखने को मिली है यहाँ पर। एंड यहाँ पर अगर आप वॉल्यूम देखेंगे तो चार करोड़ की वॉल्यूम आई है आज के दिन। अगर अपन वॉल्यूम का चार्ट यहाँ पर खोलेंगे तो कल दो करोड़ की वॉल्यूम आई थी और आज चार करोड़ की वॉल्यूम आई है और ये मंथली एवरेज के बेसिस पर वॉल्यूम अब आती हुई देखने को मिली है। तो ये बहुत अच्छा इंडिकेशन है, वॉल्यूम बेसिस पर स्टॉक ने BREAKOUT दिया है। एंड यहाँ पर अगर अपन आज के इंट्राडे के हाई की बात करेंगे तो दो सौ एक का हाई है, लेकिन एडजस्टेड क्लोजिंग जो है वो one ninety nine sixty five पर आती हुई देखने को मिली है, बट अच्छी तेजी है और आई थिंक सो कल के दिन एक और मूव जो है अपने को BHEL के शेयर के अंदर देखने को मिल सकता है। रही बात यहाँ पर स्टॉक के रेजिस्टेंस की, तो मेजॉरिटी लेवल अगर अपन देखेंगे तो दो सौ रुपये का है। अगर कल दो सौ रुपये के ऊपर स्टॉक स्टार्टिंग में ओपनिंग देता है तो ज़रूर दोस्तों खरीदारी के बारे में आप सोच सकते हैं। और मुझे लगता है कि कल वो दिन होगा जब स्टॉक अपना नया 52 वीक हाई टच करता हुआ देखने को मिलेगा। अभी अगर अपन BHEL की बात करेंगे तो दोस्तों पाँच रुपये का शेयर का 52 वीक हाई है और आई थिंक सो जिस हिसाब से मार्केट में मोमेंटम है, मुझे लगता है कि कल के दिन आप कह सकते हैं कि एक अच्छी तेजी की उम्मीद जो है अपन BHEL के स्टॉक के अंदर कर सकते हैं। रही बात आज की ब्लॉक डील्स की, तो दोस्तों 97 ब्लॉक डील्स आज शेयर में हुई है और एफ एन ओ डेटा भी बता रहा है कि स्टॉक के अंदर आज शॉर्ट कवरिंग बनती हुई देखने को मिली है। तो ये एक अच्छा इंडिकेशन है, शॉर्ट कवरिंग बन रही है स्टॉक में, तेजी करता हुआ देखने को मिल रहा है स्टॉक। तो कल का दिन काफी इंपॉर्टेंट होगा BHEL के काउंटर के लिए। और कल अगर दो सौ पाँच रुपए के ऊपर अगर स्टॉक की प्रोविजनल क्लोजिंग आ गई तो वीकली बेसिस पर दोस्तों यहाँ पर two hundred and 15 से 220 तक के लेवल देखने को मिलेंगे। तो कल का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। अगर स्टॉप लॉस की बात करें तो नीचे में 192 का स्टॉप लॉस आप रखिए एंड हाइयर साइड पर 205 का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस आप रखिए। ये दोनों लेवल्स अगर आप नोट करके रखेंगे तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट इस काउंटर के अंदर हो सकता है। बाकी डेफिनेटली फाइनल डिसीजन तो आपके और आपके फाइनेंशियल एडवाइजर का होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you this video.